हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक नए टॉपिक के साथ। तो आप लोग यदि हमारे चैनल पर नए हो और वो हर एक टॉपिक को कवर करना चाहते हो जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये छोटे से छोटे टॉपिक को आप पाँच से दस मिनट के अंदर कवर कर लोगे। और ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ये हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, या तो वो बिहार वाला एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो या अदर स्टेट वाला एग्जाम हो। खासकर यहाँ से एक दो क्वेश्चन आते ही आते हैं, क्योंकि आपको भी पता होगा कि पॉलिटी में संविधान का भाग टॉपिक कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको ये पता होना चाहिए कि संविधान में कुल कितने भाग हैं, इसके साथ साथ कौन से भाग में किस चीज़ का जिक्र है। जैसे ग्राम पंचायत, तो ग्राम पंचायत की स्थापना की बात कौन से भाग में किया गया था। वहीं यदि बा, बात किया जाए कि भाग वन में किसका वर्णन किया गया, तो उन सारे भागों को जानना ज़रूरी है। तो आज के टॉपिक में आप लोग संविधान के भाग का कुछ अहम हिस्सा देखोगे, मतलब कि कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक का क्वेश्चन देखोगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि यहाँ पे कोई भी टॉपिक डाला जाएगा सबसे पहले आप तक पहुँचेगा। और इससे पहले यदि आप लोगों ने और टॉपिक वाला वीडियो नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, वहाँ पे बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी टॉपिक वाला डाला हुआ है, तो ज़रूर आप लोग जाकर देखो और अपना हर एक टॉपिक क्लियर करो। तो आगे की ओर चलते हैं जो कि संविधान के भाग है। तो आज के वीडियो में संविधान के भाग से जुड़े हुए बहुत ज़्यादा अहम क्वेश्चन को देखोगे आप लोग। तो संविधान में कुल कितने भाग है, आपको सबसे पहले जानना होगा कि संविधान में टोटल बाईस भाग हैं। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया को उल्लेख किया गया, तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किस में किया गया, तो भाग बीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पे वो हर एक क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में आ चुके हैं। तो संविधान का टोटल भाग आप लोगों ने जान रखा बाईस है। संविधान में शोषण संशोधन करने की प्रक्रिया का उल्लेख भाग बीस में किया गया है। वहीं संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायत की स्थापना की गई है, ग्राम पंचायत की स्थापना की बात किया जाएगा तो भाग चार में। वहीं संविधान के अनुच्छेद वाला भी मेरे वीडियो मैंने करा रखा है, तो आप जाकर देख, देख सकते हो पॉलिटी के वाले प्लेलिस्ट में, तो वहाँ पे मिल जाएगा आपको। संविधान के किस भाग में अस्थायी संक्रमणकारी और विशेष उपबंध के प्रावधान किया गया है, तो यदि बात किया जाए अस्थायी संक्रमणकारी और विशेष उपबंध को तो भाग इक्कीस में रखा गया उसे। भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है, यहाँ पंचायती राज से संबंधित प्रावधान की बात किया जाए तो भाग नौ में। और यहाँ पे बोला जा रहा था ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है तो भाग चार में। तो ये सारे क्वेश्चन आपको क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं से संबंधित है, किससे संबंधित है, तो नगर पालिकाओं से, तो भाग नौ के क में।
वहीं अभी तक आप लोगों ने क्या क्या देखा कि संविधान की भाग की बात किया जाए तो 22, किस भाग में संविधान संशोधन के भाग किया जाए तो भाग 20, ग्राम पंचायत की स्थापना की बात की गई तो भाग 4 में, अस्थायी संक्रमणकारी और विशेष उपबंध का जिक्र किया जाए तो भाग 21 में। और ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं और ये यहाँ से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। भारतीय संविधान में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान भाग 9 में, नगर पालिका से संबंधित प्रावधान भाग 9 के क में। तो ये सारी चीज़ आपके ध्यान में होना चाहिए। संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया, तो यदि नीति निर्देशक तत्वों का जो कि कहाँ से लिया गया था तो आयरलैंड में। तो ये सारे चीज़ों को आपको पता होना चाहिए। तो नीति निर्देश तत्वों की बात किया जाए तो ये किस भाग में, तो चतुर्थ भाग में। वहीं संविधान के भाग वन में, भाग वन में किसका वर्णन किया गया तो संघ और राज्यों के क्षेत्र। और ये यदि भाग वाला क्लास देखना है तो मैंने क्लास ऑलरेडी डाल रखा है, तो एक से लेकर भाग बाईस तक सारा जिक्र किया गया, तो आप ज़रूर जाकर पॉलिटी के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख किया गया, नीति निर्देशक की बात किया गया था भाग चार में, तो मूल अधिकार का भाग तीन में। वहीं भारत के संविधान का भाग चार में किसके बारे में बताता है, तो अभी जस्ट बताया नीति निर्देशक तत्वों के बारे में। संघीय कार्यपालिका की व्याख्या संविधान के किस भाग में की गई, तो भाग पाँच में। किसमें की गई है, तो भाग पाँच में। संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है, भाग दो में। और कौन से अनुच्छेद से कौन से अनुच्छेद, तो अनुच्छेद वाला, भाग वाला, अनुसूची वाला, ये सारे वीडियो मैंने डाल रखा है, तो आप जाकर देख सकते हो। अच्छे से मैंने क्लियर कर किया है। संविधान के कितने भागों में विभाजित किया गया, तो अभी जस्ट मैंने बताया कि बाईस भागों में। इसके साथ साथ एक क्वेश्चन और है जो आप देख लो कि भारतीय संविधान में कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच के विधायी संबंधों के बारे में बताता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे मत भूलना। यदि भारतीय संविधान का कौन सा भाग पूछा जाए तो ग्यारहवां भाग के और अध्याय वन में अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी के संबंध के बारे में बताया गया। मेरे कहने का मतलब है यदि आपसे पूछा जाए कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में बताया जाता है, तो संघ और राज्यों की विधायी शक्तियों को भाग ग्यारह और अध्याय वन में बताया जाता है। तो आज के वीडियो में आप लोगों ने देखा भाग से जुड़ा हुआ क्वेश्चन। तो यहाँ पे ये वीडियो I hope so आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि आपको यदि पाँच से दस मिनट के अंदर एक वीडियो कवर करना है, मतलब कि एक टॉपिक अपना क्लियर करना है, तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। वहाँ पे आपको बहुत सारा वीडियो हेल्पफुल आपके एग्जाम के लिए साबित होंगे, तो जाकर देख सकते हो सारे क्लासेस। और यदि आप लोगों ने अभी तक नोट्स नहीं लिया है तो जल्दी से नोट्स ले लो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने ऑलरेडी ले रखा है। तो जिन लोगों को नोट्स चाहिए वो कमेंट करके मैसेज कर सकते हो, तो यहाँ से आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो thank you दोस्तों हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहने के लिए। I hope so आपका दिन मंगलमय हो।